हैलो फ्रेंट्स मैं हूँ सुनीता वेलकम टू माई चैनल साय कीचन तो फ्रेंट्स आज हम बनाएंगे हरी मिर्ची फ्राई आप इसे इंस्टेट हरी मिर्च का आचार भी बोल सकते हैं आप इसे किसी भी चीज के साथ एंजोई कर सकते हैं पूरी पराठा रोटी या फिर समोसा आलुचोब वड़ा किसी भी चीज के साथ आप इसे इंजॉय कर सकते हैं बहुत ही असान है इसे बनाना चली शुरू करते हैं इसकी रेसिपी को इंस्टेंट हरी मिर्च का चार बनाने के लिए मैंने 15-20 हरी मिर्चे लिए हमें लाइट कुछ बीज को हम निकाल देंगे ताकि तीखापन कम हो जाए उसको अच्छे से दो के पोच के सुखा लिया है मैंने उसके बाद बीज में से चीरा लगा दिया है इस तरहें से इंस्टेंट हरी मिर्च का अंचार बनाने के लिए मैंने 2 टेबल स्पून डाला है कुकिंग ओ दो की की भूनेंगे 2म찮ग top 2 मिनट के लिए आइस ही भूनेंगे और यसके बाद हम सुखी नहीं करना थे बजात रहना है इसके अंदर इक बाइट रहने चाहिए और ज़यादा सुखी नहीं होना चाहिए नहीu नहीं आता है और जब क्रिस्पी रहता है तो बहुत ज्याद हो गई है और अब इसके अंदर हम डालेंगे कुछ मसाला आदा चमज में डालोंगे धनिया पाउडर एक चमज डालोंगे अमचुर पाउडर और वन फोर चमज डालोंगे में गरम मसाला और इसके साथ हमें डालोंगे कश्मीरी लाग मिश पाउडर थोड़ा कलर के लिए मिर्चों के उपर बहुत ही बढ़ियां ये चट-पटी हमारी हरी मिरच का चार बन के तयार हो जाता है अप इसे सफर में ले जाएं घर में पूरी पराथे पकोड़ी आलुचों पकोड़ियों के साथ किसी समोस्तों के साथ अब कैसे भी खाएं बहुत ही जादा स्वाधिश लगता है सफर में आप इसे लिए जा सकते हैं आप इसे वह घर में वन विक तक रखके खास रखते हैं यह बिल्कुल भी खराब नहीं होता है तो अब हम गैस का फ्लेम बंद करेंगे और इसके अंदर डालेंगे एक टेबल स्पूल लेमन जूस इसे इसका टेश जो है और भी जादा बढ़िया हो जाता है इसको हम बहुत ही अच्छे से मिक्स करेंगे तो लीजिए हमारे हरी मिर्च का इंस्टेट अचार यह मिर्ची फ स्वादिष्ट बनी हुई है आप इसे किसी भी चीज के साथ इंजोई कर सकते हैं सफर में वन वीक के लिए भी आप ले जा सकते हैं तो आप इसे ट्राइज जरू करें अगली बार आपसे फिर मुलाकात होगी एक नई रेसिपी के साथ तब तक के लिए टेक केर एंड बाइबाइबाइबाइबाइबाइबाइबाइबाइबाइबाइबाइबाइबाइबाइबाइबाइबाइबाइबाइबाइबाइबाइबाइबाइबाइबाइबाइबाइबाइबाइबाइबाइबाइबाइबाइबाइबाइबाइबाइबाइबाइबाइबाइ